अस्युत्त रस्याम देशिदेवत आत्मा हिमालयो नाम नगाधिराजः पूर्वा परवतो ये निधी वगाहिय इस्थितह प्रतिव्या इव मान दंडः भारत वर्ष के उत्तर में नगाधिराज हिमालय पूर्वी और पश्चिमी समुद्रों का अवगाहन करके प्रत्वी के मान दंड़ के समान इस्थित है इसी हिमालय के अंचल में बसा है शैल संस्कृति का अग्रदूद हमारा प्यारा हिमाचल प्रदेश यह रिशिभूमी है यह शक्ति पीठों की धरा है यहां के प्राकृतिक वैभो में शिव की रुद्रवीणा की जंकार है नाटी पर थिरक्ते असंख नूपर शिंजित पैरों में पारवती के लास्य की लय है हिमाचल प्रदेश विश्व विद्याले इस निद्य नूतन सुरम्य प्रदेश का अत्यंत प्रतिष्ठित विश्व विद्याले है शस्त्रे शास्त्रे चकौशलम इस विश्व विद्या केंद्र का महा मंत्र है प्रेम, अनुशासन एवं उत्कृष्टता आचरण पद्धती है, राष्ट देवता है, ग्यान की जीवन्त मधुरश्मियों से आलोकित करते रहना निरवाद अनुष्ठान है ऐसा प्रतीत होता है कि यदि शुतियों की रचना कहीं बाद में हुई होती, तो दशाधिक प्रशनाकुल रहस्य मईरे चाएं इस विश्विद्याले के लिए अवश्य होती हिमाचल प्रदेश विश्विद्याले के स्थापना देनांक 22 जोलाई 1970 को ऐसे समय हुई जब हिमाचल राज्य एक केंदरशासित प्रदेश के दर्जे से ऊपर उठकर अपने पूर्ण राज्यत्यों की ओर अग्रसर था अपने विशम भूगोल के भीतर युवतर उर्जा से सराबोर इस नए राज्य की आकांग्शाएं कितनी उची रही होंगी इसका अनुमान करना कठिन नहीं है धन्य है स्वपन द्रिश्टा हिमाचल निर्माता डाक्टर यश्वंत सिंग परमार जिनके विजन की बदालत हिमाचल प्रदेश विश्वित्याले ने इस नवगठित राज्य की आकांग्शाओं को न केवल बखोबी संभाला बलकि नए नए सपनों को तराशने का भी काम किया घाटियों में खोजिये मत मैं शिखर पर हूँ धुएं की पगडंडियों को बहुत पीछे छोड़ाया हूँ रोशनी के राजपत पर गीत का रत मोड आया हूँ मैं नहीं ठहरा रहा चलता निरंतर हूँ घाटियों में खोजिये मत मैं शिखर पर हूँ आज हम राष्ट्रिय मुल्यांखन एवं प्रत्यायन परिशत यानि नैक द्वारा ए ग्रेड प्रत्यायत विश्वविद्याले हैं ये हमारी विकास यात्रा का वर्तमान सोपान है प्रेम, अनुशासन एवं उत्कृष्टता की पूंजी के साथ हम रोष्णी के उस अनन्त राजपत पर गतिमान हैं जहां का लक्ष यात्रा की अदम्य निरंतरता है वर्तमान में कुलपती आचार्य सिकंदर कुमार के योग्य नित्रित्व में हिमाचल प्रदेश विश्वविद्याले निरंतर प्रगती के पत पर अग्रिसर है लगवग पांच दस्कों की अपनी यात्रा में हमारे बिश्विद्याले न सांदार लक्षे हासल किया है डाक्टर अम्बेदकर ने कभी कहा था कि जो शिक्षा आदमी को योग्या न बनाए समानकता और नैत्रित्वता न स्खाए बेश सच्ची सिक्षा नहीं हो सकती सच्ची सिक्षा तो समाज में मानकता की रक्षा करती है अजीबका का सहारा बनती है सच्ची सिक्षा समाज में जीवन का सिजन करती है मुझे ये बताते हैं खुशी हो रही है कि इन मानकों पर लगतार रग्रती करते हुए हुमारा विश्व विद्यालया कि सेतर, जाती, संपरदाय, लिंग, भाशा, राश्टियता, पत्यादी के भेजवाग के बिना शिक्षा परदान करने का काम कर रहा है। विश्व विद्यालय की शून से शिकर तक की इस यात्रा का समारंभ, शहरे शिमला में पंजाब विश्व विद्यालय के राणा पदम चंद्र सनातन धर्म भार्गव कॉलेज के प्रांगण में स्थिद, इवनिंग कॉलेज और विक्ट्री टनल के समीब डिंगल स्टेट, ए इनके समय फिजिक्स तथा कैमिस्ट्री की कक्षाएं आयोजित की जाती थी, वहीं शाम के समय अन्यान्य विश्यों की पढ़ाई होती थी, इस प्रकार इवनिंग कॉलेज जो आज किति थी में एक बहु अनुशासनिक अध्ययन विभाग है, को विश्व विद्यालय की मात संस्था होने का सुयश प्राप्त है, अपने शुरू आती दिनों में विश्व विद्यालय के संस्कृत, हिंदी, अंक्रेजी, राजनीती विज्यान, इतिहास, अर्थ शास्त्र, प्रिशी, गनित, वानिज्य, व्यवसाय प्रबंधन, संगीत, विदेशी भाशाएं, दिरिक्त, एवलोज, चोड़ा मैदान, सनातकोतर केंद्र समरहिल, एग्रो सेंटर बालु गंच की छोटी-छोटी इमारतों में प्रारम्भु हुए, इस विकेंद्रित किंतो खूबसूरत व्यवस्था को आधुनिक अवस्थापना सुविधाओं से युक्त, एक विकसित परिसर की आवश्यक्ता थी। इसके लिए मुख्य शहर से लगभग 5 किलोमीटर दूर एक अध्यन्त रमणीक समरहिल नामक स्थान का चैन किया गया। बाद में विश्व विद्याले का मुख्य परिसर इसी समरहिल पर विकसित हुआ। विश्व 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 के विश्व के विबाद में है। आज ये धरोहर राजकुमारी अमरित कौर भवन के नाम से जानी जाती है। विभिन देशों के शिक्षार्थी भी शिक्षा गराण करते हैं। अंतरराष्ट्री विद्यार्थियों की 24 घंटे निरंतर सहायता के लिए निदेशक कार्याले हैं। देश विशेश के इंद्रित शोध के वो बढ़ावा देने के लिए कैनेडियन तथा आश्ट्रेलियन वो न्यूजीलेंड श्टडी सेंटर्स अलग से स्थापित किये गए हैं। विभिन राष्टी एवं अंतरराष्टी संस्थानों के साथ विश्व विद्याले ने समझावता ग्यावनों पर हस्ताक्षर किये हैं। सभी साथ चलें और आगे बढ़ें के आलोक में विश्व विद्याले समाज के कमजोर वर्गों के हितसाधन के लिए प्रतिबथ है पूर्व परेक्षा प्रशिक्षन केंडर के माध्यम से अनुसूचित जाती एवं जनजाती वर्ग के विद्यार्थियों के लिए प्रतियोगी परेक्षाओं हेतु निशुल्क प्रशिक्षन प्रदान किया जाता है दिव्यांग विद्यार्थियों की सुविधा के लिए कुस्तकाले को टॉकिंग सॉफ्टवेर से लैस किया गया है दिव्यांग जन कल्यान से संबंधित कतिपय प्रावधानों को लागू करने के मामले में तो हम पूरे भारत में सर्व प्रथम है राच्य की महिला विद्यार्थियों को सनातक से लेकर पीएचडी तक कोई ट्यूशन फीस नहीं देनी पड़ती विश्व विद्याले के 14 चाद्रावासों में से पूरे 10 चाद्रावास महिलाओं के लिए आरक्षित है हमारी राष्ट्री ये सांस्कृतिक विरासत के सनरक्षन के लिए विश्व विद्याले में जिन 13 पीठों के स्थापना की गई है उनमें डाक्टर भीम राव आमबेटकर पीठ श्रीदीन धयाल उपाध्याय पीठ स्वामी दयानंद सरस्वती पीठ गुरु नानक देव पीठ डाक्टर श्यामा प्रसाद मुखरजी पीठ स्वामी विवेका नंद पीठ डाक्टर केशो बलिराम हेट गेवार पीठ राजिव गांधी पंचायती राज अध्यन पीठ बाबु जगजीवन राम सामाजिक सरवेक्षन अध्यन पीठ डाक्टर यश्वन्प सेंग परमार पीठ मुहंदास करमचंद गांधी पीठ नेताजी सुभाष चंद्र बोस पीठ तथा संस्कृत शोध केंद निरमंड शामिल हैं अधिश्ठाता अध्ययन का कार्याले चात्रों के हित में समर्पित रहता है संकाय सदस्यों के चयन एवं नियुक्ती के सर्वस्रेष्ठ राष्टरिय मानकों की लागू होने से हमारे यहां देश के विभिन विश्व विद्यालें से शिक्षा प्राप्त उत्क्रिष्ट अध्यापक है उत्तम शिक्षकों के मार्क दर्शन से चात्रों ने देश विदेश में अपनी अलग पहचान बनाई है हर वर्ष लगभग 20 प्रतिशत चात्र UGC, GRF, NET, SET आधि की परिक्षाएं उत्तीर्ण करते हैं जिनमें चात्राएं अधिक संख्या में हैं चात्रों को शोध पत्र, प्रोजेक्ट, उस्तक प्रकाशन आदी में विश्व विद्याले हमेशा सहयोग प्रदान करता रहा है अधिश्ठाता चात्र कल्यान, चात्रों के उन्नक भविष्य के लिए प्लेस्मेंट सेल, ओन केंपस जोग, इंटरव्यू आदी की व्यवस्था रहती है योग्य चात्रों को स्कॉलर्शिप प्रदान की जाती है खेल, शिक्षा, सांस्कृतिक कारिक्रमों के माध्यम से चात्रों के बेहतरीन विकास का फून ध्यान रखा जाता है हिमाचल प्रदेश विश्विद्याले के विभिन शैक्षणिक विभागों में आठ हजार चात्र चात्राएं अध्यान रद्ध है इसके अतिरिक्त विश्व विद्याले ने प्रदेश के विभिन भागों में अवस्थित तीन सव महा विद्यालेओं को संबधता प्रदान की हैं, जिन में प्राया तीन लाख विद्यार्थी ग्यानार्जन कर रहे हैं आज हम जिस सोपान पर पहुँचे हैं, इसमें राजनितिक नित्रित्व की सदिच्छाओं सहित, सभी कुलपती महानुभावों, विद्ध्वान शिक्षक गर्ण, विद्यार्थियों, प्रशासनिक शाखा के अधिकारियों एवं कर्मचारी मित्रों के श्रम सीकरों की चमक ह और इसी शक्ति के बलबूते हम विश्व विद्याले बरिसर का विस्तार, नए विभागों का स्रिजन, सूचना प्रोध्योगी की आधारित व्यवस्थाओं का उन्नती करण, खेल तथा सौट स्केल विकास संबंधी अवस्थापना सुविधाओं का स्तरोन नयन, वैश्विक प्रतिसपर्धा के मद्दे नजर, अंतर राष्ट्रिय प्रतिष्ठानों से नए अनुबंधों, अधिक अधिक पैटेंट्स प्राप्त करने सहित, विभिन मोर्चों पर जो धिस्तर पर कार्य कर रहे हैं। प्रति बचल के माज़म से हम आचल राझय के साथ साथ विजयार्थियों, विध्यानकों, अन्वेशकों, ध्यापकों की राष्ट्रिय और अंतराष्टी व्रादी का इस अनुपम विज्याकंदर से लुढने के लिए अमंतर करता हूं। तुम केबल मेरा अमंत्रमन सभी कार करो, मानना या ना मानना तो बात की बात है, इस भवन में दिया जला है, तुम बीतर आओ और यह भवन तुमारा ही है, यह तुमारे ही अंत्रमन का भवन है। मंत्रमुक्द कर देने वाली प्राकृतिक सुन्दर्ता के बीच बसा हमारा विश्व विद्याले ज्यान के स्रेजन का केंद्र है। भारती उच्छ अध्यान संस्थान ये मानविकी तथा समाज विज्ञान को समर्पित भारत का अनूठा संस्थान है। अब यदि सन्योग से वसंत्रितु है और लाल दहकते बुरांश के फूलों ने आपके लिए पलक पावड़े बिच्छा रखे हैं तो विश्व विद्याले का ज्यानपत समीप है। जहां तक रम्या धौला धार अरवत शिंकला दिखती वहां तक ज्यान की मदुरश्मियानित खैलती रहती तिरकते आउना की पर लरजते गीते चमबा के स्वेश्वी शारदा साखार होटती उन्हें गाते। यह विश्व विद्याले के कुलगीत की पंक्तियां है। यह कुलगी संश्कृत के एक कविर्मनीशी अभिराज राजेंद्र मिष्ट की समाधि भाषा का सुन्दर प्रतिफलन है। इस मंत्र कविता को सुर लहरों में आचारी राम सुरूप शांडिल ने बड़े मनोयोग पूर्ण धंग से ढाला है। अब आप विश्व विद्याले परिसर में प्रविष्ट हो चुके हैं। आप क्यान पथपर हैं। यह उजाले से उजाले की अंतर यात्रा है। ठहरिये आपके दाहिने हाद एक शांदार भित्यचित्र है। यहां कालमान और आकाश के वर्तुल में बारह राशिचिन विद्यमान है। उचितान उचित का भेद करने में सक्षम नीर शीर विवे की हंस है। यंत्र हैं और यंत्रों के मध्य मंगल कलश है। विश्व विद्याले के अन्यान्य विभागों के अपने पुस्तकाले भी हैं। लेकिन केंद्रिय पुस्तकाले की बात ही निराली है। इसका छे मंजिला जवाहर भवन भारत के पहले उपग्रह आर्यभट का अनूठा प्रतिदर्श है। एक हजार पाठक क्षमता वाली इस सर्व सुविधायुक्त लाइब्रेरी में लगभग अठाई लाख ग्रंत तथा जनल्स सदैव उपलब्ध रहते हैं। विश्व विद्याले के आयूर विज्ञान आयूर वेद वद्धंत चिकित्सा संकाय, वैवसाय प्रबंधन संकाय, शिक्षा संकाय, भाषा संकाय, विधी संकाय, जीव विज्ञान संकाय, द्रिश एवं श्रव्यकला संकाय, भातिक विज्ञान संकाय, समाच विज्ञान स एंजिनेरिंग एवं प्रोध्योगी की संकाय, पर्यावरण विकास एवं सतत अध्ययन, महिला अध्ययन, जनजाती अध्ययन, जनसंख्या शोध, क्रिशी अर्थ शोध केंडर, धर्मशाला स्थित, बहु अनुशासनिक शेत्रिय केंडर अपनी पूरी क्षमता के साथ कारे कर रहे हैं। आए, आपको इन विभागों के बारे में विस्तार से बताएं। वर्तमान में विश्व विद्यालय का परिसर 241.11 बीघा में फैला हुआ है। आधोनिक सुविधाओं से परिपूर्ण भवनों में उच्च शिक्षा विद्यार्थियों को प्रदान की जा रही है। हिमाचल प्रदेश विश्व विद्यालय अपने विभिन पाठ्यक्रमों के माध्यम से विश्व स्तर्य शिक्षा प्रदान कर रहा है। वानिच एवं प्रबंधन संकाय के अंतरगत तीन विभाग आते हैं जिनमें वानिच, MBA, MTA शामिल है। ये सभी आज के युग की आर्थिक स्थिति के अनुकूल कारिक्रम के माध्यम से विद्या का प्रचार प्रसार कर रहे हैं। शिक्षा संकाय के अंतरगत दो विभाग आते हैं जिनमें शिक्षा विभाग तथा शारिरिक शिक्षा विभाग शामिल हैं। जिनमें विभिन सनातक वसनातकोतर पाठेक्रमों के माध्यम से शिक्षा प्रदान की जाती है। भाशा संकाय के अंतरगत पांच विभाग आते हैं। इनमें हिंदी विभाग, संस्कृत विभाग, अंग्रेजी विभाग, बौध अध्ययन विभाग, आधुनिक यूरोपिय तथा विदेशी भाशा विभाग शामिल हैं। ये सभी विभाग केवल भाशाई समवाद तक सीमित नहीं हैं। अपितु एक संपून संस्कृतित भाशाई एकता वविभिधता के केंडर हैं। श्रव्य तथा द्रिश्य कला संकाय के अंतरगत दो विभाग आते हैं, जिनमें संगीत विभाग तथा द्रिश्य कला विभाग शामिल हैं जहां एक ओर संगीत विभाग अपनी मधूर स्वर लहरियों से बातावरण को सुरुभित करता है, वहीं दूसरी ओर द्रिश्य कला विभाग द्वारा उकेरी गई कृतियां विश्व विद्याले में अनूठी पहचान बनाए हुए हैं समाज विज्ञान संकाय विश्व विद्याले में सबसे बड़ा संकाय है इस संकाय की अंतरगत नौव विभाग आते हैं जिन में अर्थ शास्त्र, पत्रकारिता, योग, राजनीत विज्ञान विभाग, लोक प्रशासन विभाग, इतिहास विभाग, मनो विज्ञान, समाज शास्त्र तथा आजीवन अध्यायन विभाग शामिल हैं विधी संकाय की अंतरगत, पीजी सेंटर, शेत्रिय केंद्र धर्मशाला तथा विश्व विद्याले विधिक अध्यायन संस्थान स्थापित है यहां विश्व विद्याले के युनिवर्स्टी कॉलेज आफ बिजनेस इस्टडीज तथा युनिवर्स्टी इंस्टिट्यूट आफ लीगल इस्टडीज इस्थित हैं इसी परिसर में पूरु में हिमाचल प्रदेश बनने पर राज सरकार का सचिवाले एवं मुख्यमंत्री आवास भी रहा है इसके अतिरित छै निजी क्षेत्र के विधिक अध्यायन महाविद्याले भी शामिल हैं इस संकाय ने कई नियाय विदों का स्रिजन किया है जो देश में नियाय पालिका में उच्चितम सोपानों पर प्रतिश्थित हैं जीव विध्यान संकाय के अंतरगत दो उतक्रिष्ट विभाग हैं जिसमें जीव विज्ञान, जैव प्रोध्योगी की विज्ञान विभाग शामिल हैं जो व्यापक रूप से अपने नवीन अनुसंधान और विज्ञानिक नैतिकता के लिए प्रसिध हैं बहुतिक विज्यान संकाय के अंतरगत पाँच विभाग आते हैं जिनमें रसायन विज्ञान विभाग, भौतिकी विभाग, गनित विभाग, कम्प्यूटर विज्ञान, एवं भूगोल विभाग शामिल हैं, जो समकाले इन शिक्षा को और अधिक अनावरन प्रदान करते हैं. गनित विभाग के आचारे, M.B. बैनर जी को डौक्टर शांती स्वरूप भतनागर एवोडी होने का गौरव प्राप्त है. Engineering एवं Technology संकाय में पाँच विभाग हैं, जिन में IT एवं Communication, Computer विज्ञान, Civil Engineering, Electrical Engineering तथा Electronics शामिल हैं. आधोनिक समय की मांग के अनुसार सभी सुविधाओं से पूर्ण संकाय पूरे भारत वर्ष से विद्यार्चियों को अपनी उर आकरशिद करता है. अपनी Academic प्रतिबधता के लिए सुविध्यात यहां के विज्ञान संकायों के सभी विभाग, अंतर राश्ट्रिय मानकों के अनुरूप, मशीनों तथा उपकरणों से सुसजित हैं. पर्यावरन विकास एवं सतत अध्ययन संकाय में अंतर विशग अध्ययन विभाग आता है. ये हिमाले के पारिस्थेतिकिय और समाच में क्रियानमुख और विकास अनुसंधान के उभरते क्षेत्रों में सक्रियता से शोध्रत है. विश्व विद्याले का UGC मानव संसाधन विकास केंडर अपने अभिविन्यास एवं पुनस्चर्य कारेक्रमों के दिये देश भर में बहुत लोक प्रिय है. यहां पूरे भारत से उच्च एवं उच्चतर शिक्षा संस्थानों में कारेरत शिक्षग प्रशिक्षन प्राप्ट करने आते हैं. अंतरराष्ट्रिय दूरवर्ती शिक्षा तथा मुक्त अध्ययन केंडर के माध्यम से प्रतेक वर्ष पूरे भारत से लगभग 8500 विद्यार्थी अध्ययनों परांत, डिप्लोमा तथा उपाधियां प्राप्त करते हैं. इस केंडर को देश में दूरवर्ती शिक्षा के माध्यम से सनात्कोत्तर शिक्षा आरंभ करने का गौरव प्राप्त है. अभी विश्व विद्याले की स्थापना के 50 वर्ष पूरे होने पर रक्षा अध्ययन, सूक्ष्म जैवे की, पर्यावरन विज्ञान तथा पुस्तकाले विज्ञान ये चार विभाग नए खुले हैं. विश्व विद्याले में खेलकूत्व व सांस्कृतिक गति विधियों के लिए शारिरिक शिक्षा एवं युवा कारिक्रम निदेशाले स्थापित है, जो विश्व विद्याले के अतिरिक्त अंतर विश्व विद्याले तथा युवा महोत्सव प्रतियोगिताएं भी आय उजित करवाता है। चैतन्य, पुश्पक, नीला तथा अलकनन्दा नामक बसें विश्व विद्याले परिसर को शहर के विभिन भागों से दिन भर जोड़े रखती हैं। विश्व धरोहर, रेल, बस, कार तथा हवाई जहाज द्वारा विश्व विद्याले शिमला में सुगमता से पहुँचा जा सकता है। विश्व विद्याले के पूर्व चात्र, शिक्षा, राजनीती, खेल, प्रशासन, विधी जैसे विविधक शेत्रों में देश देशांतर तक अपनी उतक्रिष्ट सेवाएं अर्पित कर रहे हैं। अफगानिस्तान के पूर्व राष्ट्रपती श्री हामिद करजेई इस विश्व विद्याले के पूर्व चात्रों में शामिल रहे हैं। इसी के साथ भारत के पूर्व राष्ट्रपती श्री प्रणव मुखरजी, निवर्तमान राष्ट्रपती श्री रामनाथ कोविंद, आध्यात्मिक गुरू परमपावन दलाई लामा, उच्चितम न्यायाले के पूर्व मुख्य न्याधिश श्री टी एस ठाकुर, भारत के पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त, डॉक्टर एस वाई कुरैशी, केंद्रिय शिक्षामंत्री श्री रमेश पोकरियाल मिशंक जैसे महिमाशाली व्यक्तित्वों ने विश्व विद्याले के दीक्षांत समारोहों को गौर्वान विद किया है हिमाचल प्रदेश विश्व विद्याले काल देवता के साथ कदम ताल करते हुए परंपरा समनवित नवाचारों के दिशा में अग्रसर है सरजना पत्के सहयात्रियों के साथ साथ संपूर्ड मनुष्यता के लिए विश्विद्याले परिवार यह मंगलाशा करता है नए राग को नूतन स्वर्दो भाशा को नूतन अक्षर्दो युग की नई मूर्ती रचना में इतनी मौलिक बनू कि जितना स्वयम शजन है